अस्सलाम वालेकुम Grade 4, my name is Sadaf and I am your computer teacher. तो स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे थे अपना यूनिट नंबर 7 जिसका नाम है लोगो कैलकुलेशंस। और स्टूडेंट्स, इस यूनिट में हम लोगों ने देखा कि हम किस तरह से प्रिंट और लेबल की कमांड्स को यूज़ करते हुए डिफरेंट कैलकुलेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं इसकी Exercise। तो चलिए बोर्ड की तरफ। Exercise शुरू करने से पहले हम एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि हम लोगों ने इस यूनिट में क्या-क्या पढ़ा है। तो स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे हैं लोगो कैलकुलेशंस, यानी कि इस यूनिट में हम लोगों ने पढ़ी डिफरेंट कैलकुलेशंस और कौन-कौन सी कमांड्स को यूज़ किया। हमने यूज़ की प्रिंट कमांड और लेबल कमांड। प्रिंट कमांड क्या करती थी स्टूडेंट्स? प्रिंट कमांड हमारे रिजल्ट्स को कहाँ पर प्रिंट करवाती थी? कमांडर में प्रिंट कराती थी। और लेबल कमांड क्या करती थी? लेबल कमांड हमारे रिजल्ट्स को प्रिंट करवाती थी ड्राइंग एरिया में। और स्टूडेंट्स, हम लोगों ने कौन-कौन सी कैलकुलेशंस पढ़ी? हम लोगों ने बेसिक मैथमेटिकल कैलकुलेशंस पढ़ी, जैसे कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। तो चलिए स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं अपनी Exercise. सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? चूज the correct option, यानी कि आप लोगों के पास कुछ क्वेश्चंस हैं और उनके हैं कुछ पॉसिबल आंसर्स, और आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने सूटेबल आंसर्स को मार्क करना है। तो स्टूडेंट्स चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। Slash sign of dash operation, ये साइन कौन से ऑपरेशन का है स्टूडेंट्स? देखिए ऑप्शंस मल्टीप्लिकेशन, देखिए ऑप्शंस मल्टीप्लाई, डिवीजन या फिर एडिशन का। जी स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पढ़ा था कि स्लैश साइन हम लोग क्यों यूज करते हैं, क्या हम मल्टीप्लाई करने के लिए यूज करते हैं या डिवीजन करने के लिए या फिर एडिशन के लिए। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था कि ये साइन हम लोग यूज करते हैं डिवीजन के लिए, ठीक है। तो चलिए इसे कर लेते हैं मार्क। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है dash command displays result in commander window. इनमें से कौन सी कमांड ऐसी है जो कि रिजल्ट्स को कहाँ पर डिस्प्ले करती है? कमांडर विंडो में करती है, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखिए, लोगो, प्रिंट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने क्या पढ़ा था, क्या लोगो कोई कमांड है? नहीं स्टूडेंट्स, लोगो कोई कमांड नहीं है, बल्कि इस लैंग्वेज का नाम ही लोगो है। तो स्टूडेंट्स दूसरी कमांड देखिए, प्रिंट कमांड। हम लोगों ने पढ़ा था कि प्रिंट कमांड क्या करती है। प्रिंट कमांड आपके टेक्स्ट को या फिर आपकी कैलकुलेशंस के रिजल्ट्स को कहाँ पर प्रिंट करती थी? कमांडर विंडो में प्रिंट करती थी। याद है ना, कमांड्स की रिकॉल लिस्ट में हमारे रिजल्ट्स प्रिंट होते थे। तो स्टूडेंट्स, इसका क्या मतलब हुआ कि करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है प्रिंट। तो चलिए इसे कर लेते हैं मार्क। जी स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है।
जी थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या है। थर्ड क्वेश्चन है the symbol asterisk is used for difference, division या मल्टीप्लिकेशन। तो स्टूडेंट्स याद करके बताएं कि एस्टेरिक को हम लोगों ने क्यों यूज किया था? क्या डिवीजन के लिए यूज किया था? नहीं, डिवीजन के लिए तो हम लोग स्लैश यूज करते थे। और डिफरेंस के लिए हम लोगों ने क्या यूज किया था? डिफरेंस के लिए हम लोगों ने यूज किया था माइनस का साइन। तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने इसे यूज किया था दो नंबर्स का प्रोडक्ट फाइंड करने के लिए, यानी कि दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के लिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? मल्टीप्लिकेशन। तो चलिए स्टूडेंट्स इसे कर लेते हैं मार्क। जी स्टूडेंट्स, तो चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखिए। फोर्थ क्वेश्चन है dash command displays results in drawing area. इनमें से कौन सी कमांड ऐसी है जो कि कहां पर रिजल्ट्स को प्रिंट करती है? ड्राइंग एरिया में प्रिंट करती है। तो स्टूडेंट्स चलिए ऑप्शंस देख लीजिए, लोगो, लेबल या फिर नन, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। तो स्टूडेंट्स आप लोग मुझे बताएं कि लेबल कमांड क्या करती थी? लेबल कमांड हमारे कैलकुलेशंस के रिजल्ट्स को कहां पर प्रिंट करती थी? ड्राइंग एरिया में प्रिंट करती थी। याद है ना सबको? तो स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है लेबल। तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी स्टूडेंट्स, तो इसके साथ ही हम लोगों ने अपना पार्ट ए कंप्लीट कर लिया है। अगर आप लोगों ने इन क्वेश्चंस के आंसर्स को मार्क नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को पॉज करें और क्वेश्चंस के आंसर्स को मार्क करके आ जाएं। जी पार्ट बी देखिए स्टूडेंट्स क्या है। पार्ट बी है फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि आप लोगों के पास हैं कुछ स्टेटमेंट्स और उनमें ब्लैंक्स हैं जिनको आप लोगों ने फिल करना है सूटेबल वर्ड्स के साथ। तो चलिए शुरू करें। फर्स्ट स्टेटमेंट है print command displays results in dash. Print command कहां पर रिजल्ट्स को डिस्प्ले करती है? प्रिंट कमांड डिस्प्ले करती है रिजल्ट्स को कमांडर विंडो में। तो ब्लैंक में हम लोग क्या लिखेंगे? कमांडर लिख लेते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो ये स्टेटमेंट क्या बन गई? Print command displays results in commander, यानी कि प्रिंट कमांड क्या करती है? हमारे रिजल्ट्स को कहाँ डिस्प्ले करती है? कमांडर में डिस्प्ले करती है। चलिए स्टूडेंट्स सेकंड स्टेटमेंट देखिए। The sign plus is used for dash. तो स्टूडेंट्स ये मुझे बताएं कि ये साइन हम लोगों ने क्यों यूज किया था? जी हम लोगों ने इस साइन को यूज किया था एडिशन करते हुए। जब हम लोग दो या दो से ज्यादा नंबर्स को ऐड करते हैं तो हम लोग कौन सा साइन यूज करते हैं? प्लस का साइन यूज करते हैं। तो स्टूडेंट्स ब्लैंक में मैं क्या लिखूंगी? एडिशन। जी आप लोग भी मेरे साथ लिख लीजिए। हम लोगों ने ब्लैंक में लिखा है एडिशन, यानी कि the sign plus is used for addition. ठीक है, चलिए थर्ड स्टेटमेंट देखिए।
तो थर्ड स्टेटमेंट है P R thirty minus twenty will print dash. तो स्टूडेंट्स ये कमांड जरा गौर से देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है। पी आर का मतलब है कि रिजल्ट प्रिंट होने हैं कहाँ पर, कमांडर विंडो में, ठीक है। अब हमने रिजल्ट क्या प्रिंट करना है, thirty minus twenty. Thirty minus twenty क्या होता है स्टूडेंट्स, टेन आंसर होता है ना। तो स्टूडेंट्स ये कमांड क्या रिजल्ट प्रिंट करेगी, टेन प्रिंट करेगी। तो यहाँ हम लिख लेते हैं टेन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, the command sum five and ten will print dash. तो स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, हम लोग सम ले रहे हैं और नंबर्स कौन से हैं, फाइव एंड टेन, ठीक है। इसके साथ हम लोग कोई सी भी कमांड यूज कर सकते हैं। अगर हम प्रिंट कमांड यूज करेंगे तो रिजल्ट कहाँ प्रिंट होगा, कमांडर में प्रिंट होगा। और अगर लेबल यूज करेंगे तो कहाँ होगा, तो फिर होगा ड्राइंग एरिया में। लेकिन स्टूडेंट्स सिर्फ इतना सा पार्ट हमें सही रिजल्ट नहीं देगा, उसके साथ हम लोगों को लेबल या फिर प्रिंट कमांड जरूर ऐड करनी पड़ेगी। लेकिन देख लेते हैं कि ये पार्ट हमें क्या प्रिंट करके देता है। तो स्टूडेंट्स टेन और फाइव का सम क्या होता है, फिफ्टीन होता है ना। तो स्टूडेंट्स हम लोगों को रिजल्ट क्या मिलना चाहिए, फिफ्टीन मिलना चाहिए। तो ब्लैंक में लिख लेते हैं फिफ्टीन, ठीक है जी स्टूडेंट्स। तो हमारे पार्ट बी का सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है, चलिए देखें क्या है। जी लास्ट स्टेटमेंट देखिए स्टूडेंट्स क्या है। लास्ट स्टेटमेंट है the quotient fifty five will give you result dash. तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने क्या बताना है इस स्टेटमेंट में कि अगर हम लोग लिखते हैं प्रिंट या लेबल के साथ क्वोशेंट फिफ्टी फाइव तो क्या होगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि क्वोशेंट क्या होता है। हम लोगों ने बात की थी कि जब हम लोग दो नंबर्स को डिवाइड करते हैं तो जो आंसर हमारे पास आता है वो क्या होता है, वो होता है क्वोशेंट, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जब हम लोग डिवाइड करेंगे फिफ्टी पर फाइव को तो क्या होगा, जो आंसर आएगा वो होगा क्वोशेंट, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा टेन। तो स्टूडेंट्स इसका मतलब ये हुआ कि ये कमांड क्या रिजल्ट प्रोड्यूस कर रही है, टेन। तो ब्लैंक में लिख देते हैं टेन। जी स्टूडेंट्स तो इस क्वेश्चन के साथ ही हम लोगों ने पार्ट बी को भी कर लिया है कंप्लीट। तो चलिए देखते हैं कि हमारी एक्सरसाइज का पार्ट सी क्या है। तो स्टूडेंट्स पार्ट सी है tick the correct and cross the wrong ones, यानी कि आपके पास हैं कुछ स्टेटमेंट्स जो कि राइट भी हो सकती हैं और रॉन्ग भी हो सकती हैं, लेकिन आप लोगों ने डिसाइड करना है कि वो स्टेटमेंट रॉन्ग है या राइट है। तो चलिए शुरू करें जी। तो पहली स्टेटमेंट है P R ten asterisk twenty is the way to find product. जी तो पहले मुझे बताएं कि प्रोडक्ट क्या होता है।
स्टूडेंट्स, हम लोग जब दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो जो आंसर हमारे पास आता है वो क्या होता है? वो होता है प्रोडक्ट। और मल्टीप्लाई करने का मेथड क्या पढ़ा था? एस्टेरिक को ही यूज करते थे ना हम लोग मल्टीप्लिकेशन के लिए। जी स्टूडेंट्स, तो ये स्टेटमेंट क्या कह रही है? पी आर यानी कि प्रिंट, और फिर 10 multiply by 20 is the way to find product. तो स्टूडेंट्स, क्या ये स्टेटमेंट ठीक है? जी स्टूडेंट्स, ये स्टेटमेंट है बिल्कुल करेक्ट। तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, quotient is what you get after multiplying. तो स्टूडेंट्स आप लोग मुझे बताएं, जब हम लोग दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है? प्रोडक्ट आता है, ठीक है। और ये स्टेटमेंट हमें क्या कह रही है? ये स्टेटमेंट हमें कह रही है कि जब हम लोग दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास कोशेंट आता है, जो कि है बिल्कुल रॉन्ग, ठीक है। कोशेंट क्या होता है? कोशेंट तो दो नंबर्स की डिवीजन से मिलता है हमें, और मल्टीप्लिकेशन से हमें क्या रिजल्ट मिलता है? दो या दो से ज्यादा नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन से हम लोगों को मिलता है प्रोडक्ट। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट है बिल्कुल रॉन्ग, तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी थर्ड स्टेटमेंट देखिए, थर्ड स्टेटमेंट है label displays result in commander. तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने दो कमांड्स पढ़ी हैं अपने रिजल्ट्स को प्रिंट करवाने के लिए, वो कौन कौन सी थी? लेबल और प्रिंट। तो स्टूडेंट्स आप लोग मुझे बताएं कि प्रिंट कमांड कहाँ पर रिजल्ट्स को प्रिंट करती थी? कमांडर में। और लेबल कहाँ करती थी? ड्राइंग एरिया में। यानी कि ये स्टेटमेंट है बिल्कुल रॉन्ग। तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी स्टूडेंट्स अब हम देखेंगे कि हमारी फोर्थ स्टेटमेंट रॉन्ग होगी या राइट होगी। तो चलिए इसे देख लेते हैं। Print displays result in drawing area. तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट हमें क्या कह रही है? ये स्टेटमेंट हमें बताती है कि प्रिंट कमांड जो है वो कहाँ पर रिजल्ट्स को प्रिंट करती है? ड्राइंग एरिया में प्रिंट करती है। क्या ये बात ठीक है? नहीं स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पढ़ा था कि प्रिंट कमांड हमारे रिजल्ट्स को डिस्प्ले करती है कमांडर में। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट है रॉन्ग, तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी तो लास्ट स्टेटमेंट देखिए क्या है। लास्ट स्टेटमेंट है sum gives you addition of numbers. तो स्टूडेंट्स मुझे बताएं कि जो दो नंबर्स को ऐड करके हमारे पास रिजल्ट आता था उसको हम क्या कहते थे? उसको हमने कहा था सम। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट क्या कह रही है? ये स्टेटमेंट हमें ये बताती है कि sum gives you addition of numbers, यानी कि नंबर्स का एडिशन क्या है? सम है। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट ठीक है? जी ये स्टेटमेंट है बिल्कुल करेक्ट। तो चलिए इसे मार्क कर लें। जी स्टूडेंट्स तो इस स्टेटमेंट के साथ ही हम लोगों ने अपने पार्ट सी को भी कर लिया है कंप्लीट। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे अपने पार्ट डी को। तो स्टूडेंट्स तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।